आवन।
बेगूसराय के साहेबपुर कमाल थाना क्षेत्र में अपराधियों की गोली से घायल एक प्राइवेट शिक्षक सुधीर कुमार उर्फ सुनील कुमार को बेहतर इलाज के लिए जहां पटना रेफर कर दिया गया, वहीं इस गोलीकांड में शामिल अपराधियों को गिरफ्तार करने गई पुलिस टीम पर अपराधियों ने हमला कर दिया, जिसमें एक बीएमपी का जवान गंभीर रूप से घायल हो गया है, जबकि बलिया डीएसपी सहित कई अन्य पुलिसकर्मी भी चोटिल हुए हैं। घटना की सूचना मिलने के बाद रविवार को एसपी योगेंद्र कुमार ने अस्पताल के आईसीयू में भर्ती बीएमपी के घायल जवान संजय गुप्ता से मिलकर जानकारी ली। पुलिस सूत्रों ने बताया कि शनिवार की देर रात बेखौफ अपराधियों ने रहुआ गांव में ताबड़तोड़ गोलीबारी कर प्राइवेट शिक्षक एवं छोटा मोटा पेटी कॉन्ट्रैक्ट का काम करने वाले सुधीर कुमार उर्फ सुनील सिंह को ताबड़तोड़ गोलियों से भून डाला। आनन फानन में उसे इलाज के लिए बेगूसराय के एक निजी क्लिनिक में भर्ती कराया गया, जहां की हालत गंभीर रहने के कारण चिकित्सकों ने उसे पटना रेफर कर दिया है। घटना की जानकारी मिलने के बाद बलिया डीएसपी वीर धीरेन्द्र के नेतृत्व में पुलिस टीम ने ग्रामीणों एवं स्वजनों के बयान के आधार पर एक अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया। बेगूसराय से शिवम कुमार की रिपोर्ट, बीएनपी न्यूज़।